नमस्तर आप देख रहें अंग न्यूज रप्तार और मैं हूँ मुना सदर अस्पताल के हरकप से परिसान दमपत्ती न्याय के लिए पहुँचे आयुक्त कारियाल है भागलपूर के सदर अस्पताल में इलाज के दौरान हुई गरबड़ी को लेकर एक दमपत्ती ने भागलपूर के आयुक्त दया निधी पांडे के कारियाले अपनी गौहार लगाने पहुँचे यहां मामला दिसंबर 2022 का है जब गोड़ा डी के रहने वाले मिथून कुमार अपनी पत्नी को लेकर सदर अस्पताल डिलेवरी कराने आये थे तो आसा और कुछ भी चौलियों के द्वारा उनसे पैसे की मांग की थी जिसको उसे दे दिया था और अस्वासन दिया गया था कि आपकी पत्नी का डिलेवरी नॉर्मल होगा जिसके सिकायद सिविल सर्जन से भी की थी और सिविल सर्जन ने संग्यान लेती हुए मिथून कुमार को पैसा वापस कर दिया था और उसका नॉर्मल के बज़ाए सीजर करके उसकी डिलेवरी की गई थी कुछ दिन हुपरांट मिथून की पत्नी को अचानक से पेट में दर्द उठा और उससे अस्पताल ले जाया गया जहां से उसके बेहतर इलाज के लिए माया गंज रेफर कर दिया गया मिथून ने बताया कि बिचोलियों का सिकायत मैंने सिविल सर्जन के साथ साथ जिला अधिकारी को भी किया था जिसके बाद जिला अधिकारी ने इसका संग्यान लिया था लेकिन कोई कारवाई नहीं होने को लेकर आज आयुक्त के पास गुहार लगाने के लिए पहुचा हूँ लेकिन के लिए नहीं हो जाएं तो पैसा इतना लेने के बाद डॉक्तर से मिले बोला सधारन पसंद हो जाएगा तुम्हार घबड़ाओ मत कुछ नहीं होगा दिकत जब नहीं देखे को इसको कुछ लपरवाई देखे राध दरद से बेचाए नहीं रहा दरद भी कम गया तो कुछ नहीं इसको जब दिया तो हम जाएट को बोले जाकर सिया सब देखे मेरा पत्नी का इसे से पैसा भी लिया है तो सिया साइब आये मुझे पैसा लोटवा दिया चोटल आसा से आसास को बोला दलालो कमिसन खोरो करकर कि उसको वहां पर से भगा दिया नजर के सामने से जब भागाने के बाद जिसके बाद इसके बाद पत्नी बहुत बोलाकि नहीं को भी नहीं के बोला किसी के बोला उप्रेशन लाओक तरह से हैक कीदमे कंपहरा से नहीं लगा तब मैं जब नहीं क्या बार बार पेट में दरत होता था सार, हम बेच्चाय नहीं हो जाते थे, कोई रजगार हमरे पास नहीं था